आज से कुछ हफ्ते पहले आम आदमी पार्टी ने चरणजीत सिंह चन्नी साहब के अपने हलके श्री चमकौर साहब में कैसे नजायज रेते की माइनिंग चल रही है, ये लाइव कैमरे पे रेड करके एक्सपोज किया था। उनके हलके में आने वाला जिंदापुर पिंड, जहां पे सरेआम दिन दहाड़े नजायज रेते की माइनिंग चल रही है, ये हमने आप सबके सामने कैमरे पे रेड करके रखा और पर्दाफाश किया कि कैसे चन्नी साहब जो कहते हैं कि मैं रेते माफिया का मुख्यमंत्री नहीं, कहते हैं कि मैं पांच रुपए फिट में रेता हर जगह बेच रहा हूं, उन्हें एक्सपोज करते हुए चन्नी साहब कैसे रेता माफिया चला रहे हैं पूरे Punjab में। उनके अपने हलके में नजायज रेते की चोरी हो रही है, हमारे Punjab की मिट्टी की चोरी हो रही है, यह आप सबके सामने रखा। मैं बताना चाहता हूं कि इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट की जो रेड चन्नी साहब के अपने रिश्तेदारों के घरों पे हुई, वो इलीगल सैंड माइनिंग से जुड़ी हुई रेड थी, यानी कि नजायज रेते की चोरी से जुड़ी हुई रेड थी। अभी तो रेड उनके एक भतीजे के घर हुई है और वहीं से 10 करोड़ रुपए नकद कैश, लाखों रुपए का सोना, करोड़ों रुपए की गाड़ियां और प्रॉपर्टी के कागजात निकले एक भतीजे के यहां से। सोचिए ये रेड अगर पूरे परिवार पे हो जाती तो कितना पैसा मिलता, खुद चन्नी साहब पे हो जाती तो सोचिए कितने करोड़ रुपए मिलते। और अभी तो चन्नी साहब सिर्फ 111 दिन के लिए Punjab सूबे के मुख्यमंत्री थे, कहीं ये 5 साल मुख्यमंत्री हो जाते तो कितने करोड़ों रुपए कमाते, इनके सारे भतीजे मिलके कितना कमाते, पूरा परिवार मिलके कितना कमाते। ये आज बड़े सवाल Punjab की आवाम के सामने है। एक बहुत बड़े खुलासे में Punjab के साबका मुख्यमंत्री, former chief minister captain Amarinder ने यह बयान जारी करते हुए कहा है कि उन्होंने कांग्रेस हाईकमांड को और कांग्रेस पार्टी की अध्यक्षा सोनिया गांधी जी को यह बताया था कि चन्नी रेता की चोरी करते हैं। चरणजीत सिंह चन्नी जी रेता खनन, इलीगल सैंड माइनिंग सरेआम करते हैं। उन्होंने लिखित में यह शिकायत चन्नी साहब के खिलाफ सोनिया गांधी यानी कि कांग्रेस हाईकमांड को लगाई थी, लेकिन हाईकमांड ने, कांग्रेस पार्टी ने, सोनिया गांधी जी ने कोई एक्शन चन्नी साहब पे नहीं लिया।
मेरे कुछ सवाल हैं सीधा कांग्रेस पार्टी की हाईकमांड से, सीधा सोनिया गांधी जी से, राहुल गांधी जी से। पहला, जब कैप्टन अमरिंदर साहब ने आपको बता दिया कि चरणजीत सिंह चन्नी साहब रेता चोरी करते हैं, इलीगल सैंड माइनिंग करते हैं, तो आपने उनके खिलाफ एक्शन क्यों नहीं लिया? मेरा पहला सवाल। मेरा दूसरा सवाल, जब आपको पता था कि चन्नी साहब रेता चोरी करते हैं, इलीगल सैंड माइनिंग करते हैं, तो आपने उन्हें मुख्यमंत्री क्यों बनाया? उन्हें क्यों नॉमिनेट किया कि वे Punjab के मुख्यमंत्री बने? ये मेरा दूसरा सवाल। मेरा तीसरा सवाल, जब इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट की रेड हुई और चन्नी साहब के रिश्तेदारों के यहां से करोड़ों रुपए नकद कैश मिला, तो आपने चन्नी साहब को मुख्यमंत्री पद से हटाया क्यों नहीं? उन्हें कांग्रेस पार्टी से सस्पेंड क्यों नहीं किया? क्योंकि रेड पॉलिटिकल हो या ना हो, 10 करोड़ रुपए तो मिले। रेड पॉलिटिकल हो या ना हो, 21 लाख रुपए का सोना तो मिला। रेड पॉलिटिकल हो या ना हो, करोड़ों रुपए के प्रॉपर्टी और गाड़ियों के कागजात तो मिले। तो आपने चन्नी साहब को हटाया क्यों नहीं? सोनिया जी, राहुल जी, कांग्रेस हाईकमांड, ये मैं पूछना चाहता हूं। और हमारा चौथा सवाल कि आपने अगर कोई एक्शन नहीं लिया चरणजीत सिंह चन्नी साहब के खिलाफ, तो क्या यह समझा जाए कि जो भी ये माफिया Punjab में कांग्रेस पार्टी चलाती है, इसका कहीं ना कहीं पैसा कांग्रेस हाईकमांड तक पहुंचता है, Delhi जाता है? क्या एक हिस्सा इस इलीगल सैंड माइनिंग क्या कांग्रेस पार्टी के हाईकमांड तक, कांग्रेस पार्टी तक भी जाता है? ये हम सीधे तौर पे पूछना चाहते हैं कांग्रेस पार्टी से। आज पूरा Punjab एक आवाज में कह रहा है, जहां जाते हैं लोग खुद कह रहे हैं कि गली गली में शोर है, चन्नी साहब रेता चोर है। ये जगह जगह Punjab के लोग कहते आ रहे हैं। और मैं साफ तौर पे चरणजीत सिंह चन्नी साहब को कहना चाहता हूं कि बिक्रम सिंह मजीठिया साहब ने कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए आप पे काफी गंभीर आरोप लगाए। उन्होंने बताया कि कैसे चन्नी साहब, उनके रिश्तेदार हन्नी जी का एक नेक्सस चल रहा है। उन्होंने कहा कि चन्नी, हन्नी और मनी का एक नेक्सस चल रहा है और उस नेक्सस से सैंड माइनिंग के इलीगल काम करके पैसे कमाए जा रहे हैं। बिक्रम सिंह मजीठिया ने यह भी कहा कि चमकौर साहब हलके में जंगलात विभाग की, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की जमीन, जहां पर कोई माइनिंग नहीं हो सकती, वहां पे चन्नी साहब खूब खुद अपने हलके में नजायज रेते की चोरी करवा रहे हैं। बिक्रम सिंह मजीठिया ने यह भी कहा कि एक मल्टी हंड्रेड करोड़ स्कैम, कई सौ करोड़ का स्कैम चन्नी साहब ने किया है सैंड माइनिंग और इलीगल रेता खनन, रेता चोरी की एक्टिविटीज कर कर। बिक्रम सिंह मजीठिया ने यह भी कहा कि 111 दिन में चरणजीत सिंह चन्नी ने 1111 करोड़ रुपए कमाए हैं। मैं चरणजीत सिंह चन्नी साहब से पूछना चाहता हूं कि इतने संगीन आरोप आप पे लगे हैं, क्या अब आप बिक्रम सिंह मजीठिया के खिलाफ भी मानहानि का मुकदमा करेंगे? आपने ये तो बोल दिया कि आप आम आदमी पार्टी के खिलाफ, अरविंद केजरीवाल जी के खिलाफ मानहानि का मुकदमा करेंगे। मैं आज आपसे पूछना चाहता हूं, इतने गंभीर आरोप ऑडियो वीडियो रिकॉर्डिंग्स डॉक्यूमेंट्स के साथ बिक्रम सिंह मजीठिया ने आप पे लगाए, क्या आज चन्नी साहब बिक्रम सिंह मजीठिया पर भी मानहानि का मुकदमा करेंगे? ये मैं साफ तौर पे चरणजीत सिंह चन्नी साहब से पूछना चाहता हूं।